हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel ZK health care में। फ्रेंड, आज हम nupenta IV injection के बारे में फुल इस वीडियो में रिव्यू करने वाले हैं। प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो friend, nupenta IV injection एक बेहतरीन injection है। nupenta injection कहाँ का यूज़ होता है, क्या इसके अंदर डाला गया है, क्या साइड इफेक्ट है, कब कब और किन किन कंडीशन में nupenta IV injection का यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड, वीडियो को पूरा देखें और जानिए संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में। Friend, nupenta IV injection एक बेहतरीन injection है। बात करें फ्रेंड सबसे पहले हम इसकी कंपनी की, तो फ्रेंड मैकलॉड्स फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के द्वारा ही मैन्युफैक्चरिंग किया हुआ बहुत ही ज़बरदस्त injection है। एमआरपी की बात करें फ्रेंड तो फिफ्टी सिक्स रुपये की इसकी एमआरपी, एक्सपायरी डेट की बात करें टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव तक ये अवेलेबल है। कंटेंट की बात करें फ्रेंड तो एक सिंगल कंटेंट इसके अंदर डाला गया है जिसका नाम है पेंटाप्राजोल, 40 मिलीग्राम इसके अंदर डाला गया है। सिंगल कंटेंट होता है फ्रेंड। आप जानते हैं फ्रेंड कौन कौन सी कंडीशन में nupenta IV injection का यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड, पेट में भारीपन का होना, पेट फूला हुआ सा महसूस होना, खाना ऊपर को आना, गैस का बनना, खट्टी मीठी डकारे सी आना, सीने में जलन सी होना, गले में जलन सी होना, तब इन सारी कंडीशन में nupenta injection का यूज़ किया जाता है। बहुत शानदार इसका रिजल्ट मिलता है फ्रेंड। इसके अलावा फ्रेंड, पेप्टिक अल्सर का होना, पेट में आमाशय के अंदर अल्सर का होना यानी छाले हो जाना, कुछ भी खाते हैं तो दर्द होने लगता है, तब भी इस कंडीशन में nupenta IV injection का यूज़ किया जाता है। बहुत शानदार इसका रिजल्ट मिलता है फ्रेंड। ये nupenta IV injection peptic ulcer को भी ठीक करता है। ओवरऑल अगर इसकी बात करें फ्रेंड तो nupenta IV injection को इमरजेंसी कंडीशन में यूज किया जाता है। वैसे तो फ्रेंड इसका पेंटाप्राजोल का कैप्सूल भी आता है, टेबलेटें भी आती हैं, बट जब कैप्सूल या टेबलेट काम नहीं कर पाती हैं तब इमरजेंसी कंडीशन में nupenta IV injection का यूज़ किया जाता है, क्योंकि इसका रिजल्ट बहुत फास्ट मिलता है। पेट में किसी भी तरह की कंडीशन हो फ्रेंड, पेट में भारीपन हो, चुभन हो, दर्द हो, गैस का दर्द हो, खट्टी मीठी डकारें आती हो, सीने में जलन होती हो, गले में जलन होती हो, खाना पेट में ऊपर की तरफ आता हो, गले में डकारें सी आती हो, तब ऐसी कंडीशन में nupenta IV injection का यूज़ किया जाता है। अब बात करें फ्रेंड ये देखने में कैसा होता है, तो फ्रेंड ये nupenta injection है फ्रेंड, पाउडर फॉर्म में आता है। इसके साथ में ये डिस्ट्रीब्यूटर होता है, इसे इसके अंदर डिसॉल्व करा जाता है अच्छी तरह से। जब ये खूब घुल जाता है तब इस injection का यूज़ किया जाता है। अब बात करें फ्रेंड हम इसके यूज़ की, तो फ्रेंड ये अपने आप से injection नहीं लगाया जाता है। ऐसा नहीं है कि आप injection मेडिकल पे जाएं, लें और उसके बाद लगा लें, नहीं। डॉक्टर पेशेंट की कंडीशन के अनुसार nupenta IV injection को लगाते हैं। जब जैसी कंडीशन होती है तब nupenta IV injection को डॉक्टर अपनी प्रैक्टिस में लगाते हैं। ये इमरजेंसी कंडीशन में लगाया जाता है।
अब बात करें फ्रेंड हम इसके साइड इफेक्ट की, तो फ्रेंड साइड इफेक्ट की बात करें तो चक्कर आ सकता है, डायरिया हो सकता है, या जहां पर injection लगा है नर्व पेन हो सकता है, रेडनेस हो सकती है या एलर्जी हो सकती है। ऐसे ही कुछ इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं। बात करें फ्रेंड हम इसके परचेस की, तो आप किसी भी मेडिकल से बहुत आसानी के साथ परचेस कर सकते हैं, मगर आप जब भी परचेस करें तो प्लीज़ आप अपने नज़दीकी डॉक्टर की ज़रूर एडवाइस लें, उसके बाद ही परचेस करें। फ्रेंड आपको ये वीडियो कैसे लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को हमारी लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और हाँ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे आने वाले हर नए नए टॉपिक की वीडियो बिना देरी किए हुए सबसे पहले आप तक पहुँचती रहे। Thank you very much.